दोस्तों, एक बड़ी खबर सामने आ रही है। इंडिया Saudi Arabia को पछाड़ते हुए europe का टॉप रिफाइंड फ्यूल सप्लायर बन चुका है। दोस्तों, यहाँ पे एक तरीके से आप देखें तो भारत को रशियन ऑयल और यूरोपियन Hypocrisy दोनों का बहुत बड़ा फायदा हो रहा है। तो क्या है ये पूरी कहानी, आज की क्लास में इसी पर चर्चा करेंगे। आप देख सकते हैं इंटरनेशनल न्यूज में काफी ज्यादा चर्चा किया जा रहा है। रशियन ऑयल आज भी यूरोपियन कार को पावर कर रहा है एंड थैंक यू इंडिया कि आप ये करवा पा रहे हैं। तो क्या है ये पूरी कहानी, आइए आज देखते हैं, नंबर्स के साथ देखेंगे एंड काफी डिटेल में हम जाने वाले हैं और कौन एग्जैक्टली बेनिफिट कर रहा है इससे, उस पर भी चर्चा करेंगे। तो दोस्तों, इससे पहले आगे बढ़े बता देता हूं, pathfinder बैच है UPSC CSE 2024, 30 अप्रैल यानी कल आखिरी दिन है, तो आज जल्दी से जाएं, जाके 7999 में Subscription ले लें। इस कीमत पे आपको प्रीलिम्स, मेंस, Interview तीनों के लिए प्रिपेयर हम करवा रहे हैं। 900 से अधिक घंटे लाइव क्लासेस के हैं, 40 टेस्ट प्रीलिम्स के हैं, 10 टेस्ट मेंस के हैं, यानी वो सब कुछ जो आपको एग्जाम क्लियर करने के लिए चाहिए वो आपको मिल रहा है। एंड मेक श्योर 7999 रुपए का, का जो बेनिफिट है वो बस कल तक है, तो उसका फायदा उठा लें। इसके सिवा समुद्र मंथन फ्री मॉक टेस्ट है, 13 मई को है, तो exact UPSC pattern and UPSC time को फॉलो कर रहे हैं। 1 लाख रुपए के प्राइजेस भी हैं, तो जल्दी से जाएं, जाके एनरोल कर लें। दोनों का ही लिंक आपको description box and pinned comment में मिल जाएगा, तो बिल्कुल भी एनरोल करना, सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो दोस्तों, न्यूज में क्या है, न्यूज में एक चार्ट आया है सामने। ये चार्ट देखिए जरा ध्यान से, इसको आप सभी देखें तो आपको काफी कुछ इसमें देखने मिलेगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे ये जो पिंक कलर का नंबर आप देख रहे हैं, ये जो यहाँ पे है, ये है कि इंडिया ने कितना refined fuel, diesel, jet fuel Europe को एक्सपोर्ट किया है। तो यहाँ पे आप देख रहे हैं ये पिंक में नंबर्स देखेंगे तो कोई बहुत ज्यादा नहीं था। टिपिकली अगर आप देखें तो on any given year before the Russia Ukraine war ये एक सौ चौवन हजार यानी 1.5 लाख करीब हम barrels per day of diesel and jet fuel Europe को एक्सपोर्ट किया करते थे। फिर दोस्तों, और यहीं पे अगर आप बिफोर वॉर देखें तो इंडिया का जो रशियन इंपोर्ट था क्रूड ऑयल का, वो जीरो तक भी पहुंच गया था और बहुत कम ट्रेडिशनली रहता था। लेकिन जैसे जैसे वॉर बढ़ता गया, ये जो काला आप यहाँ पे देख रहे हैं चार्ट, ये बता रहा है कि हम कितना रशियन क्रूड ऑयल इंपोर्ट करने लगे। तो यहाँ पे अगर आप देखें तो ये नंबर्स करीबन करीब 2 मिलियन बैरल पर डे का आंकड़ा भी पार कर चुके हैं, यानी कि आज रशिया इंडिया का लार्जेस्ट क्रूड सप्लायर बन चुका है। वहीं अगर आप europe की बात करें तो उसकी जो निर्भरता है इंडियन, इंडियन रिफाइंड प्रोडक्ट्स पर, यानी डीजल पर, जेट फ्यूल पर, वो आज सबसे ज्यादा है। आज एक दिन में इंडिया 3.5 लाख से ज्यादा बैरल रश-, europe को डीजल एंड अन्य प्रकार के जितने भी रिफाइंड फ्यूल है वो सप्लाई कर रहा है। सेकंड नंबर पे सऊदी है, वो अगर आप देखें तो 344,000 यानी 3,44,000 पर ही है। तो इंडिया ने सऊदी को सरपास कर दिया है। तो इसके साथ इंडिया आज के टाइम में europe का top fuel supplier, biggest energy partner बन चुका है। तो दोस्तों यानी कि इन शॉर्ट क्या हो रहा है कि जो रशियन ऑयल है वही इंडिया घुमा के europe को भेज दे रहा है। यही वो ऑयल है जिसने, जिसको europe ने बैन लगा के रखा है, जिस पर सैंक्शंस लगा के रखा है, जिसको नहीं घुसने दे रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पर सवाल उठता है, europe इतनी मेहरबानी क्यों कर रहा है भारत पे? वो क्यों नहीं रिजेक्ट कर देता, क्यों नहीं बोल देता आपका तो रशियन ओरिजिन का ही क्रूड है, इसको हम नहीं लेंगे? चाहे तो कर सकता है। दोस्तों वो इसलिए नहीं कर रहा क्योंकि उसमें उसका भला है, उसको अपनी इकोनॉमी रन करवानी है, वरना वो कब का बंद करवा देता। दोस्तों उसको अगर अपनी इकोनॉमी रन करनी है तो उसको डीजल चाहिए, उसको जेट फ्यूल चाहिए, और अगर वो इंडिया के सिवा केवल और केवल Saudi Arabia एंड अन्य एक्सपोर्टर्स पर फोकस करने लगेगा तो वो सब अपनी दाम बहुत ज्यादा बढ़ा देंगे, क्योंकि डिमांड उनका, उनके फ्यूल का बढ़ जाएगा। तो इसलिए वो इंडिया से भी खरीद रहा है, सो दैट प्राइसेस डीजल के, जेट फ्यूल के स्काई रॉकेट ना कर जाएं, सातवें आसमान पे ना पहुंच जाएं और उसकी इकोनॉमी को और भी ज्यादा रिसेशन के ट्रैप में ना फंसा दे, इन्फ्लेशन और ज्यादा ना बढ़ा दे। तो इस वजह से europe इंडियन, इंडियन फ्यूल को अलाउ कर रहा है, इसमें कोई मेहरबानी नहीं है। पर दोस्तों europe अपने Hypocrisy को मेंटेन करने के लिए बहुत डियरली पे कर रहा है, बहुत ज्यादा उसको इसका हर्जाना भरना पड़ रहा है। तो दोस्तों यूरोपियन refiners आज के टाइम में crude oil OPEC and non Russian sources से खरीद रहे हैं और काफी हायर प्राइसेस पर भी खरीद रहे हैं। तो इसका नतीजा ये हुआ है दोस्तों, जो रिफाइंड फ्यूल है वो एक्सपेंसिव हो गया है, डीजल एंड अन्य प्रकार के जेट फ्यूल सब कुछ एक्सपेंसिव हो गए हैं। तो इसी वजह से आप अगर देखें तो वहीं दूसरी तरफ इंडिया डिस्काउंट पे रशियन क्रूड ऑयल भी खरीदता है, उसको रिफाइन भी करता है और europe को बेचता भी है और अच्छा खासा markup, big profit margin maintain करता है। और europe को बोलता भी है हम दूर से भेज रहे हैं कंपेयर टू Saudi Arabia, तो इसका फ्रीट कॉस्ट यानी जो भाड़ा है वो भी तुम ज्यादा बियर करोगे। europe कहता है वो भी बियर करेंगे, लेकिन भेज दो तेल सस्ते में, वरना दाम बहुत बढ़ जाएगा। तो इस वजह से हो यूं रहा है दोस्तों कि कई यूरोपियन refiners जो कि इटली में, स्पेन में सिचुएटेड हैं, वो इंडियन रिफाइंड फ्यूल से कॉम्पीट नहीं कर पा रहे, क्योंकि उनको तो महंगा तेल खरीदना पड़ रहा है, तो वो नॉन कॉम्पिटिटिव हो जा रहे हैं। तो क्या उन पे ताला लग जाएगा कुछ साल बाद? वो भी हो सकता है, लेकिन मुश्किल है, उसके पहले कुछ ना कुछ वो सोल्यूशन जरूर निकालना चाहेंगे। वहीं दोस्तों अगर आप देखें तो आपको बता देता हूं जो की यूरोपियन बायर्स हैं जो इंडियन रिफाइंड फ्यूल खरीद रहे हैं वो फ्रांस है, टर्की है, तुर्की, बेल्जियम और नीदरलैंड्स है।
अब सवाल उठता है, आखिरकार इंडिया में कौन रशियन क्रूड को रिफाइन करता है? दोस्तों, आधे से ज्यादा चीप रशियन ऑयल, लगभग आधा चीप रशियन ऑयल अगर आप देखें तो रिलायंस इंडस्ट्रीज और नायरा एनर्जी जो कि रशियन कंट्रोल्ड है, ये दोनों मिलके करीबन 45-48% रशियन ऑयल प्रोसेस करते हैं। दोस्तों यहाँ पे बता देता हूं, इनकी रिफाइनिंग कैपेसिटी इंडिया में केवल 35% है, लेकिन उससे अधिक ये रशियन ऑयल डिमांड कर रहे हैं। ये नंबर्स थोड़े और ज्यादा थे, अब थोड़े कम हुए हैं। वहीं दोस्तों आपको बता देता हूं, before the Russia Ukraine war ये जो नंबर अभी 35% पे है, ये 5% से भी कम हुआ करता था इन दोनों refiners के लिए। तो दोस्तों यहाँ पे ये डेफिनेटली रशियन क्रूड सस्ते में खरीद रहे हैं और अच्छा खासा पैसा भी बना रहे हैं, प्रॉफिट भी कमा रहे हैं। वहीं जो इंडियन पब्लिक सेक्टर refiners हैं जैसे IOCL, HPCL, वो रशियन ऑयल पे उतना बड़ा उनका शेयर नहीं हो पा रहा है कंपेयर टू उनकी जो रिफाइनिंग कैपेसिटी है। तो जाहिर सी बात है प्राइवेट refiners भारत के जो हैं उनको बड़ा फायदा हो रहा है, तो इसमें उदास होने की क्या बात है। एंड ऑफ द डे ये फॉरेन एक्सचेंज कमा रहे हैं और इंडिया में ही आ रहा है। तो अक्सर लोग कहेंगे सब पैसा तो पूंजीपति ले जा रहे हैं, अरे यही तो नौकरी लगा रहे हैं, यही तो रिफाइनिंग कैपेसिटी बढ़ा के और रिफाइनरीज को एक्सपैंड करेंगे और इस प्रकार से और नौकरियां आएंगी, तो और फॉरेन एक्सचेंज भारत अलग से कमाएगा जिसकी भी हमें बहुत ज्यादा आवश्यकता है। तो end of the day India का ही इसमें बेनिफिट है। तो दोस्तों आज के टाइम में भारत बैकडोर बन गया है रशियन ऑयल के लिए, क्योंकि रशियन ऑयल यूएस में बैन हो गया है, europe में बैन हो गया है, लेकिन इंडिया परचेज कर रहा है। अब इंडिया पे प्रेशर ना लगे तो इंडिया पता है और एक चीज भी कर ले रहा है इसी के साथ साथ। वो क्या करता है, कहता है कि रशियन ऑयल हम डोमेस्टिक यूज के लिए इस्तेमाल कर लेते हैं और जो बाकी सोर्सेज से हम ऑयल खरीदते हैं उसको हम रिफाइन करके europe यूएस को भेज दे रहे हैं। तो इस प्रकार से इंडिया बैकडोर भी बनता जा रहा है कि इस प्रकार से भी अगर europe यूएस प्रेशर भी डाले तो बोले नहीं नहीं आपको तो साहब हम Saudi Arabia का ऑयल दे रहे हैं, Iraq का ऑयल दे रहे हैं, आप निश्चिंत रहिए। तो इस तरीके से भी इंडिया बेनिफिट कर रहा है। दोस्तों यहाँ पे बता देता हूं, इंडिया की एशियन रिफाइनिंग हब है। इंडिया प्रतिदिन 5 मिलियन बैरल से अधिक रिफाइन करता है एंड ये नंबर्स आप देख सकते हैं, इंडिया इस वक्त चौथे पायदान पर है। हालांकि इसमें कुछ नंबर्स, कुछ नंबर्स ऐसे भी आते हैं कि चाइना ने यूएस को सरपास करके अब नंबर 1 रिफाइनिंग कैपेसिटी वाला देश बन चुका है वो। तो इंडिया भी बहुत तेजी से रिफाइनरी कैपेसिटीज भी भारत में बढ़ रही हैं, तो इंडिया भी आने वाले दिनों में इसमें नंबर्स इंडिया के भी बढ़ने वाले हैं, तो रिफाइनिंग कैपेसिटी भारत में भी बढ़ने वाली है। तो इंडिया इस प्रकार से आप अगर देखें तो इंडिया की जो इंस्टॉल्ड कैपेसिटी है वो 250 मिलियन टन्स पर एनम की है, जो कि बहुत बड़ा नंबर है। 23 रिफाइनरीज हैं भारत में, और भी अधिक रिफाइनरीज आने वाली हैं। जो प्री एग्जिस्टिंग रिफाइनरीज हैं उनकी भी एक्सपेंशन हो रही है, क्योंकि इंडिया की इकोनॉमी ग्रो कर रही है, पेट्रोल का डिमांड बढ़ रहा है, तो क्रूड डिमांड बढ़ेगा, रिफाइनिंग कैपेसिटी भी भारत को बढ़ाना पड़ेगा। और इंडिया का आज के टाइम में सबसे बड़ा फॉरेन एक्सचेंज अर्नर भी यही रिफाइंड फ्यूल है जो इंडिया बेचता है। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको आज की क्लास पसंद आई होगी, तो लाइक जरूर कीजिएगा। इसके सिवा pathfinder बैच का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल रहा है। याद करवा रहा हूं केवल 30 अप्रैल यानी कल तक ही है, सात हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए में ये कोर्स उपलब्ध। Prelims, mains, interview, test series सब कुछ हम प्रोवाइड कर रहे हैं। हैंड होल्डिंग से मेंटरशिप तक सब कुछ आपको मिल रहा है। समुद्र मंथन फ्री मॉक टेस्ट भी आपको हम तेरह मई को करवाने वाले हैं। दोनों का लिंक पिंड कमेंट में और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो निश्चिंत होकर सब्सक्राइब कर लें। ये वक्त आपके हाथ से जा रहा है, इसको जाने के पहले ये ऑफर चला जाए उसके पहले इसमें एनरोल कर लें।